Bharat में एक FinancialRevolution हो रहा है जिसके बारे में कोई भी कॉम्प्रिहेंसिवली बात ही नहीं कर रहा है। कुछ वीक पहले वर्ल्ड बैंक ने एक डिटेल्ड रिपोर्ट में पब्लिश करके बताया कि Bharat ने 80% फाइनेंशियल इंक्लूजन अचीव कर लिया है। इस टारगेट को 47 इयर्स का टाइम लगना था, लेकिन ये हमने सिर्फ 6 सालों में अचीव कर लिया। इसके अलावा NPAs यानी non performing assets जो लेट 2000s में सबसे ज्यादा हो चुके थे, वो ऑलमोस्ट पिछले 10 साल में लोएस्ट पॉइंट पर आ चुके हैं। Bharat की शेयर मार्केट में इन्वेस्टर्स का नंबर रिकॉर्ड ब्रेक कर रहा है और गरीब से गरीब सिटीजन के पास भी आज के टाइम पर हेल्थ केयर इंश्योरेंस अवेलेबल है। ऐसे टोटल 5 FinancialRevolutions की लिस्ट मैंने प्रिपेयर करी है और आज के इस वीडियो में इसी पर ही डिटेल में बात करना चाहता हूं। आपको काफी सारी नई बातें पता चलेंगी, आइए देखते हैं।
In other news, India's very own digital payments platform, UPI transactions have crossed the 10 billion mark.
Become a crorepati in no time. Retire in your early 40s.
आप ट्रेड करिए और आप लाखों कमाएंगे। दो साल में आप लखपति करोड़पति बन जाएंगे।
RuPay कार्ड डिजिटल पेमेंट के क्षेत्र में क्रांतिकारी परिवर्तन ला रहा है। 50 करोड़ RuPay कार्ड लोगों की जेब में हैं।
सबसे पहले बात करते हैं बैंकिंग Revolution के बारे में। बात है 1969 की, जब इंदिरा गांधी जी ने 14 बैंक्स को नेशनलाइज कर दिया था। इस मूव का मेन एम था बैंक्स का कंट्रोल प्राइवेट प्लेयर से छीन के गवर्नमेंट को देना। इस पॉपुलिस्ट मूव को उस समय का बहुत बड़ा पॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक बताया गया और इसकी वजह से ही कांग्रेस ने अपने कॉम्पिटिटर्स को एक बहुत बड़े मार्जिन से हराया। लेकिन इस एक डिसीजन की वजह से बैंकिंग सिस्टम में बड़े-बड़े इश्यूज क्रिएट हुए, बैंक्स इनएफिशिएंट हो गए, बैंक्स का इंटरनेशनलाइजेशन जो होना था वो नहीं हो पाया और बाद में बैंक के अंदर जो NPA क्राइसिस क्रिएट हुई वो भी इसी एक मूव का रिजल्ट थी। लेकिन इस एक मूव के थ्रू एक पॉजिटिव इंपैक्ट भी हुआ, इसकी वजह से देश के कोने-कोने में बैंक्स का नेटवर्क स्प्रेड हो गया। लेकिन इस नेटवर्क को गवर्नमेंट कभी भी प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पाई। इतने बड़े बैंकिंग नेटवर्क होने के बावजूद 2011 में पूरे Bharat के अंदर सिर्फ 35% पॉपुलेशन के पास एक बैंक अकाउंट। लेकिन फिर हुआ एक बहुत बड़ा चेंज। 15 अगस्त 2014 को लॉन्च हुई प्रधानमंत्री जन धन योजना, जिसके थ्रू कोई भी सिटीजन जीरो बैलेंस के साथ अपना बैंक में अकाउंट खुलवा सकता था। और इसके सिर्फ 2 साल बाद 2016 में लॉन्च हुआ जियो, जिससे देश भर में इंटरनेट कनेक्टिविटी पूरी दुनिया भर से सस्ती हो गई। वहीं दूसरी तरफ आधार आइडेंटिफिकेशन स्कीम को भी और पॉपुलराइज किया गया, बैंकिंग सिस्टम से इसको क्लोजली लिंक किया गया और यहीं से बनी ट्रिनिटी जैम की, जनधन, आधार और मोबाइल। और इसी का रिजल्ट था कि 2011 से 2017 के बीच सिर्फ 6 सालों में देश के अंदर बैंक अकाउंट वाले लोगों का नंबर 35% से बढ़कर 80% पर पहुंच गया। और इसका सबसे बड़ा फायदा हुआ direct benefit transfer स्कीम में। जो पैसा पहले बीच के दलाल खा जाते थे वो अब लोगों के बैंक अकाउंट में डायरेक्टली क्रेडिट होने लगा। पहले गवर्नमेंट स्कीम्स में मिडिल मैन का करप्शन इतना ज्यादा था कि एक बार राजीव गांधी जी को बोलना पड़ा था कि जब गवर्नमेंट 1 रुपए भेजती है तो पब्लिक तक सिर्फ 15 पैसे पहुंचते हैं। और आज के दिन dbt के थ्रू मिडिल मैन को हटा के सिर्फ लास्ट 9 इयर्स में लाख करोड़ रुपीस सेव किए जा चुके हैं। बैंकिंग के इस Revolution के थ्रू सबसे बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट आपको रूरल Bharat me देखने को मिलता है। अनबैंक्ड पॉपुलेशन के पास आज बैंक Accounts हैं और अनफंडेड बिजनेसेस के पास 23 लाख करोड़ के मुद्रा लोन्स पहुंच चुके हैं। लेकिन अर्बन सिटीज के अंदर एक बड़ा कंसर्निंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यहां रहने वाले इंडिविजुअल्स आजकल क्रेडिट पर थोड़ा ज्यादा डिपेंडेंट होते जा रहे हैं और ये लोन भी वो सिर्फ शो ऑफ करने वाली चीजें खरीदने के लिए ले रहे हैं। अभी आईफोन 15 आया है, देखना कितने सारे लोग अपनी मंथली सैलरी से ज्यादा अमाउंट credit card पे स्वाइप करके ये फोन ईएमआई पर खरीदेंगे। आरबीआई की डेटा के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉनिक गैजेट खरीदने के लिए लोन लेने का कल्चर ईयर ओवर ईयर 89% से बढ़ रहा है, जबकि ऑटो लोन या होम लोन के लिए ये इंक्रीमेंट सिर्फ 12 से 14% ही हो रहा है। लेकिन अगर आप भी ऐसा करते हैं तो इससे पहले मैं नेक्स्ट FinancialRevolution के बारे में आपको बताऊं, आपको मिलवाता हूं एक रिवोल्यूशनरी इंडियन कंपनी मल्टीपल से, जो हमारे सेगमेंट स्पॉन्सर भी है। इनके थ्रू आप बिना लोन के अपनी लाइफस्टाइल की सारी नीड पूरी कर सकते हो। मल्टीपल दुनिया की पहली और अकेली स्पेंड वेस्टिंग ऐप है। स्पेंड वेस्टिंग का मतलब होता है इन्वेस्ट फॉर स्पेंडिंग। ऐसा कोई भी छोटा या बड़ा स्पेंड जिसे आप पहले से प्लान कर सकते हो, जैसे कि ट्रैवल, गैजेट, इंश्योरेंस प्रीमियम या कॉलेज फीस, इन सब के लिए आप ईएमआईज लेने की जगह स्मार्टली इन्वेस्ट करके काफी सेविंग कर सकते हो। मल्टीपल एक सेबी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी है जो आपके गोल और रिस्क प्रोफाइल के अकॉर्डिंग अलग-अलग म्यूचुअल फंड में पर्सनलाइज इन्वेस्टमेंट प्लान सजेस्ट करता है। तो आप खर्चा करने से पहले इन्वेस्ट करके रिटर्न्स अर्न कर सकते हो और ये अनबायस्ड रिकमेंडेशन देते हैं बिना किसी कमीशन के। ये अपने ब्रांड पार्टनर्स के थ्रू अर्न करते हैं और ये पार्टनर्स आपके साथ हर महीने कंट्रीब्यूट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको वियतनाम की ट्रिप प्लान करनी है जो कि 1.5 लाख की बन रही है और आपने 6 मंथ पहले मल्टीपल पर इसके मंथली बेसिस पर ऑटो इन्वेस्टमेंट चालू कर दिया, तो आपको हर महीने सिर्फ 21,870 इन्वेस्ट करने होंगे और मल्टीपल के ब्रांड पार्टनर जैसे मेक माई ट्रिप उसमें 12% और ऐड करेंगे, यानी 16,000 रुपीज। और ऑटो इन्वेस्ट के फीचर के थ्रू अगर म्यूचुअल फंड में आपको 8% का भी रिटर्न मिला, लेट्स से 2,700 रुपीज मिला, तो 6 मंथ में अप्रोक्सीमेटली आप 19,000 की सेविंग कर चुके होंगे, यानी जो 1.5 लाख का ट्रिप था अब 1.31 लाख में हो जाएगा। जब मैंने इनके बारे में सुना तो मैंने सोचा why would you want to spend any other way. और अगर आपको भी ये इंटरेस्टिंग लग रहा है तो डिस्क्रिप्शन में है इनका लिंक और यहां पर एक स्पेशल रिवॉर्ड भी है आपके लिए, वहां से जाके मल्टीपल के बारे में और भी आप जान सकते हो। और हम वापस आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। Bharat का सेकंड बिगेस्ट Revolution है डिजिटल फाइनेंस, जिसमें आते हैं erupi, RuPay कार्ड और UPI. erupi इनमें सबसे लेटेस्ट है और सबसे कम पॉपुलर है। अभी 2021 में इसे लॉन्च किया गया था और ये एक तरह से डिजिटल रुपी की तरह एक्ट करता है। अभी इसका यूज मेनली गवर्नमेंट के बेनिफिट ट्रांसफर में और कॉर्पोरेट गिफ्टिंग, पेरोल वगैरह में काफी हो रहा है। erupi में ट्रांजैक्शन करने का फायदा यह है कि आपके पास ना बैंक अकाउंट की जरूरत है और ना ही इंटरनेट कनेक्शन की, इसलिए इसका सबसे बड़ा एडवांटेज उन एरियाज में होगा जहां पर लोगों के पास अच्छी इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है या अभी भी उनके बैंक अकाउंट नहीं खुले हुए। RuPay कार्ड भी एक ऐसा ही साइलेंट Revolution है। आप अपना डेबिट या credit card चेक करना, उसमें दो कंपनीज के नाम होते हैं, पहला आपका बैंक और दूसरा पेमेंट प्रोसेसिंग नेटवर्क, जैसे कि मास्टर कार्ड, वीजा या फिर rupay. जब आप कार्ड कभी स्वाइप करते हो तो दुकान वाले से ये पेमेंट प्रोसेसिंग नेटवर्क एक से तीन परसेंट तक फीस चार्ज करते हैं। इसे बोलते हैं एमडीआर यानी मर्चेंट डिस्काउंट रेट। और जो बैंक्स भी हैं हमारे, उन्हें भी इन नेटवर्क्स को कुछ फीस देनी पड़ती है एनुअल बेसिस पर। इसीलिए इन अमेरिकन पेमेंट प्रोसेसिंग नेटवर्क पर अपनी डिपेंडेंसी को कम करने के लिए 2012 में एनपीसीआई ने rupay कार्ड को लॉन्च किया था। क्योंकि rupay इंडियन नेटवर्क है, इसलिए ना मर्चेंट से फी ली जाती है और ना ही बैंक्स को कोई फीस देनी पड़ती है। 2012 में rupay के डेबिट कार्ड लॉन्च हुए थे सबसे पहले, लेकिन इसके बेनिफिट के बावजूद भी लॉन्च होने के एक साल बाद rupay का मार्केट शेयर सिर्फ 0.6% था, यानी अमेरिकन कंपनीज की कंप्लीट मोनोपोली थी। फिर 2014 में आया जनधन योजना और इसके जो अकाउंट ओपन हो रहे थे उन्हें rupay डेबिट कार्ड दिए जाने लगे और rupay का मार्केट शेयर 2017 में 15% पहुंच गया। इसके बाद गवर्नमेंट ने इसको एक्टिवली प्रमोट करना शुरू किया। इनफैक्ट गवर्नमेंट ने पब्लिक सेक्टर के बैंक्स को यह कह दिया कि आपको बस सिर्फ rupay कार्ड ही प्रमोट करने हैं। और इन एफर्ट्स की वजह से 2020 में rupay कार्ड ने इंडियन डेबिट कार्ड मार्केट में डोमिनेट करना शुरू कर दिया, 60% शेयर को कैप्चर कर लिया। इसमें जनधन योजना का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है, क्योंकि टोटल 70 करोड़ rupay कार्ड जो आज सर्कुलेशन में है उसमें ऑलमोस्ट 50% जनधन योजना वाले अकाउंट होल्डर्स के पास है। हमारा ये डोमिनेंस जरूरी है क्योंकि हम फॉरेन बेस्ड पेमेंट प्रोसेसर जैसे वीजा और मास्टर कार्ड पर अपनी डिपेंडेंसी कम करना चाहते हैं। और इसीलिए गवर्नमेंट ने स्कीम निकाली कि आप अपने फोन नंबर की तरह अपना कार्ड नेटवर्क भी चेंज कर सकते हो, मास्टर कार्ड या वीजा से rupay में शिफ्ट कर सकते हो। और rupay कार्ड को पॉपुलराइज करने के लिए हमने इसके इंटरनेशनल नेटवर्क को भी स्ट्रेंथन करने पर काम शुरू कर दिया है। अब जहां डेबिट कार्ड में rupay का डोमिनेंस हो चुका है, वहीं credit card में सिचुएशन उतनी अच्छी नहीं है। rupay क्रेडिट कार्ड 2017 में लॉन्च हुए थे, लेकिन अभी भी वीजा और master card Indian credit card market को रूल कर रहे हैं। लेकिन अब ये भी चेंज होने वाला है। rupay क्रेडिट कार्ड को पुश देने के लिए गवर्नमेंट ने upi के साथ इसे लिंक कर दिया है और ये फैसिलिटी सिर्फ अभी rupay क्रेडिट कार्ड के पास है। upi यानी unified payment interface digital finance के लिए Bharat का सबसे बड़ा Revolution 2016 में लॉन्च हुआ था और आज इसके टोटल एनुअल ट्रांजैक्शन की वैल्यू 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स पहुंच चुकी है। इनफैक्ट पिछले महीने upi की 10 बिलियन से भी ज्यादा ट्रांजैक्शंस हुए थे। इसकी वजह से ही अगले तीन सालों में हमारी कंजम्पशन इकोनॉमी 50% कैशलेस बनने वाली है। upi अब सिंगापुर के पे नाउ सिस्टम से भी लिंक्ड है। इनफैक्ट फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, यूएई को मिलाकर वर्ल्ड की टोटल 25 कंट्रीज तक हम इस टेक्नोलॉजी को शेयर कर चुके हैं। और Bharat में जो फिनटेक की सक्सेस हो रही है वो Bharat की रेजिलिएंट इकोनॉमी को शो करती है। Bharat के इस फाइनेंशियल Revolution में सबसे बड़ा चैलेंज था NPAs को कम करना, और यही आता है हमारा अगला Revolution. NPAs बेसिकली वो लोन होते हैं जिन पर बैंक्स को 90 डे में कोई भी इंटरेस्ट नहीं मिला हो। आरबीआई की लेटेस्ट फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में पता चला कि Bharat ने अपने ग्रॉस NPAs को पिछले 10 साल के लोएस्ट नंबर पर पहुंचा दिया है। एनपीएस मेनली 2000s में आए क्रेडिट बूम की वजह से इंक्रीज हुए थे, जब बैंक्स ने मोस्टली टेलीकॉम, पावर, एविएशन और स्टील जैसी इंडस्ट्रीज में काफी सारे लोन दिए। लेकिन धीरे-धीरे इन इंडस्ट्रीज में जब एक के बाद एक क्राइसिस आनी शुरू हो गई, जैसे टेलीकॉम सेक्टर में स्कैम हुए, कंपनीज लॉसेस में गई, एविएशन सेक्टर की किंगफिशर डूब गई, चाइना की वजह से स्टील इंडस्ट्री ने काफी सफर किया, इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री में लैंड एक्विजिशन और करप्शन के इश्यूज से नुकसान हुआ, और इन्हीं सब की वजह से बैंक्स के पास लोन डिफॉल्ट्स यानी कि एनपीएस काफी बढ़ने लगे थे। फिर 2014-15 में आरबीआई ने एसेट क्वालिटी रिव्यू प्रोग्राम के अंडर एनपीएस को रिव्यू करना शुरू करा और इसके नॉर्म्स को भी और ज्यादा टफ कर दिया, और इससे हुआ यह कि अगले साल पेपर पर एनपीएस का नंबर डबल हो गया। ये एक्चुअली वही एनपीएस थे जो पिछले कुछ सालों में दिए जा रहे थे और अब जाके इनका एक्चुअल नंबर हमें पता चला। और फिर 2016 में आया आईबीसी एक्ट, जिसके थ्रू डिफॉल्टिंग कंपनीज की रीस्ट्रक्चरिंग और एसेट लिक्विडेशन करके गवर्नमेंट ने लॉसेस को रिकवर करना शुरू करा। और इन सब स्टेप्स की वजह से ही बैंक्स अपने 2016 के ऑल टाइम हाई एनपीएस को आज 2023 में 10 साल के लोएस्ट नंबर पर ले आए। ऑल्दो अभी भी भारत की एनपीएस बाकी कंट्रीज स्पेशली यूएस और चाइना के कंपैरिजन में काफी ज्यादा है, लेकिन फिर भी हमने एक बड़ा कंट्रोल इस पर दिखाया है। लेकिन अभी भी एक जगह प्रॉब्लम आ रही है, वो है ब्लैक money के सेक्टर में। 2012 में 95 बिलियन डॉलर्स ब्लैक money Bharat से बाहर गया था। फिर 2014 में जब पीएम मोदी ने स्पीच दी तो कुछ ये कहा,
ये जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंकों में जमा है ना, उतने भी हम रुपये ले आए ना, तो भी हिंदुस्तान के एक एक गरीब आदमी को मुफ्त में 15-20 लाख रुपए यूं ही मिल जाएगा।
लेकिन इस स्पीच के बाद भी ज्यादा कुछ नहीं बदला। 2021 में पता चला कि स्विस बैंक के अंदर अकेले 4 बिलियन डॉलर्स के भारतीय फंड पिछले 14 साल का रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। ऑल्दो स्विट्जरलैंड की गवर्नमेंट के साथ भारतीय गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करने के लिए एक ज्वाइंट डिक्लेरेशन साइन की थी और ब्लैक money को कंट्रोल करने के लिए कई लॉज भी बनाए थे, लेकिन इससे बहुत बड़ा ग्राउंड लेवल पर इंपैक्ट नहीं होता हुआ दिख रहा है। अगला बड़ा Revolution है हेल्थ इंश्योरेंस की फील्ड में। ऐसा कहते हैं कि एक अच्छा खासा इंसान भी बैंकरप्ट हो सकता है सिर्फ एक सीरियस मेडिकल इमरजेंसी के बाद, और इसी नीड को एड्रेस करने के लिए 2018 में लॉन्च हुई पीएम जन आरोग्य स्कीम। इसका ऑब्जेक्टिव था एक होलिस्टिक अप्रोच के थ्रू यूनिवर्सल health coverage को अचीव करना, और इस स्कीम के अंडर भारत के 12 करोड़ फैमिलीज यानी कि ऑलमोस्ट 55 करोड़ इंडिविजुअल्स को 5 लाख तक के हेल्थ इंश्योरेंस का कवरेज दिया गया है। इस स्कीम को यूज करके 5 करोड़ से ज्यादा हॉस्पिटल एडमिशन हुए, जिसमें टोटल ट्रीटमेंट की कॉस्ट 66,000 करोड़ थी, जिसकी वजह से बेनिफिशियरीज के टोटल 1 लाख करोड़ रुपीस सेव हुए हैं। और इस स्कीम की वजह से भारत में एक्सेस टू हेल्थ केयर भी 65% तक इंक्रीज हो गई है। अब मैं Revolution की बात कर रहा हूं, सिर्फ पॉजिटिव थोड़ी बताऊंगा, एक नेगेटिव पॉइंट भी है। अभी भी इस सेक्टर में काफी काम किया जाना बाकी है। आज भी 30% भारतीयों के पास किसी भी टाइप का प्राइवेट या पब्लिक health insurance नहीं है। कंपैरिजन के लिए आप यूएस को देखें तो 92% लोगों के पास है और चाइना में 95%।
अगला बड़ा Revolution हो रहा है इन्वेस्टमेंट के सेक्टर में। Bharat की फाइनेंशियल ग्रोथ का पार्ट बनने के लिए लोगों ने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है। शेयर मार्केट को एक तरह से economic mood of the nation माना जाता है और इसीलिए तेजी से बढ़ते निफ्टी और सेंसेक्स इस बात का प्रूफ देते हैं कि अपनी इकोनॉमी की ग्रोथ को लेकर आज के दिन हर एक भारतीय एकदम बुलिश नजर आ रहा है। अभी हाल ही में निफ्टी ने पहली बार 20,000 पॉइंट्स को टच किया था। और डीमैट Accounts की बात करें तो Bharat में जहां मार्च 2020 में सिर्फ 4 करोड़ डीमैट अकाउंट थे, उसका नंबर पिछले तीन सालों में 10 करोड़ को क्रॉस कर चुका है। इनफैक्ट पिछले एक साल में ही डीमैट अकाउंट ओपनिंग 31% से इंक्रीज हुई है। इसका एक तो बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है पैंडेमिक को, जब कई सारे लोगों के पास पैसा रखा हुआ था, उनके पास समय भी आ गया और दूसरी तरफ टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस होती जा रही कि सारा काम अब ऐप के थ्रू बड़े इजीली हो जाता है। दूसरा क्रेडिट आप कुछ सोशल मीडिया के फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स को भी दे सकते हो, लेकिन यहां पर भी कुछ बैड एक्टर्स प्ले करते हैं। वो अपनी नकली अर्निंग के स्क्रीनशॉट दिखा के लोगों को बेवकूफ बनाते हैं और इसीलिए सेबी ने इन लोगों से इन्वेस्टर्स को बचाने के लिए कई सारे स्टेप्स उठाए हैं। अनरजिस्टर्ड एडवाइजर्स पर फाइन लगाना शुरू कराए और futures and option trading platform के लिए तो रिस्क डिस्क्लोजर भी मैंडेटरी कर दिया है। अब आप ऐसे किसी भी ऐप में जाओगे तो आपको लिखा हुआ दिखेगा कि फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड करने वाले 10 में से 9 लोग हमेशा लॉस में रहते हैं और ये लॉसेस ऑन एन एवरेज 50,000 रुपीस तक के हो सकते हैं। वैसे शेयर मार्केट के Revolution में हमने बस एक परसेंट ही अचीव करा है। Bharat की सिर्फ एक परसेंट पॉपुलेशन Bharat के शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करती है। यूएस में ये नंबर 61% का है। इसीलिए अभी भी Bharat की शेयर मार्केट में एक बहुत बड़ा अनटैप्ड पोटेंशियल है और इस पोटेंशियल को हमें स्कैमर से बचाने की बड़ी जरूरत है। तो ये था हमारा वीडियो Bharat के फाइनेंशियल Revolution के बारे में। इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, उन्हें भी इसके बारे में थोड़ा अवेयर करो। बाकी मल्टीपल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो आप उनको चेकआउट करना बिल्कुल मत भूलना। ये एक positive saving and spending app है that enables you to pay the lowest for your lifestyle. Multiple के साथ स्पेंड वेस्टिंग करने के इतने सारे बेनिफिट्स हैं, why would you want to spend any other way? Download Multiple app now. मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।